हेलो गाइज वेल्कुम तो माई चैनल हाई वर्जीन फिटनेस आइम सदेन प्रताप सिंग और टुड़े वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दू कि आपको लोवर चैस की मैं 5 एक्सरसाइज बताऊंगा जो मेरा स्टुडेंट संजू आपको परम करके दिखा मेरे पूरे गाइडेंस में राइट एंगल और राइट मुवेंट के साथ जो आपके लोवर चैस के पैट को हंटेट परसेंट कम करेगी इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें नाव भी आर गोई टू स्टार्ट लोवर चैस की फर्स एक्सरसाइज है केवल फ्लाइ केवल फ्लाइ को आपको राइट एंगल और राइट मुवेंट के साथ करना है इस वीडियो में मेरे स्टुडेंट संजु को आप राइट एंगल और राइट मुवेंट के साथ केवल फ्लाइ करते हुए देख रहे हैं केवल फ्लाई करते हुए सबसे पहले आपको दोनों हातों की एल्बो को पीछे की हो ले जाना है और maximum stress फिल करना है फिर हातों को आगे लाते हुए squeeze करना है और हाँ guys आपको breathe का बहुत ध्यान देना है अक्सर यही गलती सभी लोंग करते हैं केवल फ्लाई में जब हातों को पीछे ले जाएं तो आपको breathe in करनी है और जब हातों को आगे लाएं तो breathe out करनी है इस प्रकार आपको 8 reps करनी है फिर आपको हातों को आगे लाते हुए आपको cross करते हुए extra switch करना है ऐसे आपको 4 wraps करनी है और फिर हातों को chest के पास रखना है फिर नीचे की और पुस करना है जिससे आप lower chest की muscle पे ज़्यादा से ज़्यादा work कर सकें इसकी आपको 3 wraps करनी है ऐसे आपको 4 sets 15-15 wraps के करने है lower chest की second exercise है decline dumbbell press इस exercise को भी करते समय आपको right angle और right moment रखना है इसमें dumbbell के साथ maximum stretch के साथ दोनों हातों को नीचे की और लाना है ऐसा करते समय आपको breathe in करनी है और एक साथ दोनों हातों से dumbbell को उपर लाते हुए switch करना है और breathe out करनी है इसके भी आपको 4 sets करने है 15, 12, 10 and 8 wraps के lower chest की 3rd exercise है butterfly but different variation में इसे आपको standing form में करना है आपको दोनों हातों को एक साथ butterfly machine पे एक साथ पीछे ले जाना है और maximum stretch करते हुए breathe in करनी है और फिर दोनों हातों को एक साथ आगे लाते हुए middle में switch करना है और breathe out करनी है इसके आपको 3 sets करने है 15, 12, 10 wraps के lower chest की 4th exercise है decline dumbbell pullover इसे भी आपको संजू की तरह right angle और right movement के साथ करना है जब आप दोनों हातों से dumbbell को decline bench पे पीछे की और ले जाएं तो आपको maximum stress feel करते हुए breathe in करना है और जब दोनों हातों से dumbbell को chest पे आगे लाएं तो breathe out करनी है lower chest की 5th exercise है पहला बाद dips पहला बाद dips में जब आप body को lift करें तो upper body को थोड़ा सा आगे की और bent रखना है और फिर नीशे जाना है maximum stretch के साथ और ऊपर आते हुए पैरों को इन exercise को जरूर try करें और मैं 100% guarantee लेता हूं कि आपका lower chest का fat जरूर कम होगा इन 30 दिरों में बस आपको मेरे द्वारा बताएगी इन exercise को week में दो बार करना है और गाईज अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बैल आइकन को दबा दो जिस इनहें सैनल से में अपको करेंग।